अगर आप वेजिटेरियन हैं तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। प्रोटीन से भरा हुआ besan ki sabji जो खाने में स्वादिष्ट है और उतने ही बनाने में जल्दी झटपट आराम से बनकर तैयार होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं besan ki sabji. तो मैं यहाँ पे लगभग तीन से चार चम्मच सरसों ले लिया है और यहाँ पे लहसुन का कलिया बीस से पच्चीस और यहाँ पे पाँच से छः हरा मिर्चा। अब इसको हम लोग पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए पेस्ट बना लिया हूँ। अब इसमें हम लोग मसाले मिला देंगे जो बाकी के मसाले हैं। तो यहाँ पे मसाले के लिए मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मिर्चा पाउडर और फिर यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल के और इसको मिला के और इसको रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तब तक बाकी के हम लोग जो भी मिश्रण है बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने besan लिया है लगभग एक कटोरी और यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दूँगा, थोड़ा सा जीरा पाउडर स्वाद के लिए और यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक कमती डालेंगे, नहीं तो ज़्यादा हो जाएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। और यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के हम लोग इसको एक पतला सा बैटर बना लेंगे। पतला सा बनाएंगे बैटर, मोटा सा घोल हमको नहीं बनाना है क्योंकि इसको हम लोग छीला बनाएंगे। तो इसमें थोड़ा भी बबल नहीं रहना चाहिए। तो सारे बबल्स जो भी है इसको अच्छी तरह से आपको फेंट के बबल्स जितना भी है निकाल देना है। तो देखिए यहाँ पे एक पतला सा बैटर बनकर तैयार है। अब एक तावे पे हम लोग तावे गरम कर लेंगे और इस पर थोड़ा सा तेल हम लोग लगा देंगे और इस पर हम लोग जो बैटर बनाए थे यहाँ पे रोटी जैसे आपको फैला देना है और एक पतला सा छीला बनाना है। तो देखिए एकदम पतला सा छीला बनाया और यहाँ पे थोड़ा सा साइड में ऑयल लगा देंगे ताकि ये चिपके ना, अच्छी तरह से निकल जाए। तो इसको ऐसे ही फोल्ड करना है और फोल्ड करके दोनों तरफ थोड़ा सा पकाएंगे एक मिनट के लिए। तो देखिए इसको ऐसे ही फोल्ड करके और फिर इसको अल्टी करके एक मिनट एक मिनट के लिए पका लेंगे। तो बाकी के सब जो भी हम लोग छीला बनाने वाला है सब ऐसे ही बना लेंगे। तो एक और बना के मैं दिखा देता हूँ। तो ऐसे ही बनाना है आपको छीला। तो इसको तेल लगा के और थोड़ा सा फैला देना है पूरा एकदम पतला सा। तो आपको ये छीला तो खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो सेम besan ki sabji बहुत ही खाने में स्वादिष्ट होता है। अगर नॉन वेज खा नहीं खाते हैं तो ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करें, खाने में उतने स्वादिष्ट है। तो मैंने सारा छीला यहाँ पे बना बना लिया है। अब इसको हम लोग पीस में काट देंगे। पीस अपने आकार के हिसाब से काट सकते हैं, छोटा या बड़ा, और इसमें शेप भी आप अपने डिज़ाइन से बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे स्क्वायर शेप में ही रखा हूँ, जो खाने में स्वादिष्ट होता है ऐसे ही रखा हूँ स्क्वायर शेप में। तो फ़ौरन के लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा मेथी दे दिया हूँ, गोटा मेथी, थोड़ा सा गोटा जीरा और फिर यहाँ पे जो हम लोग टमाटो चॉप करके रखे थे, दो टमाटर मीडियम साइज़ का चॉप करके रखा था, वो डायरेक्टली मिला देंगे और इसको एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे हम लोग। फिर यहाँ पे हम लोग बाकी के जो मसाले हैं वो मिला देंगे, जो पेस्ट बना के रखा था मसाले मिला के वो इसमें मिला देंगे और इसको अभी अच्छी तरह से हम लोग भूनेंगे जब तक इसमें से तेल ना छोड़ दे। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी मिला के और इसको अच्छी तरह से भूनेंगे हम लोग। तो एक देखो अच्छा अच्छी से उबाल आ गया है, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी से उबाल आ गया है। और साइड से देखिए अभी ये मसाले में तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। तो आप मसाले जितने ही भूनेंगे, जलना नहीं चाहिए, जब तक भुने जब तक इसमें से तेल ना छोड़ दे साइड साइड से, उतना ही खाने में स्वादिष्ट होता है और एक अच्छी सी खुशबू आती है। तो मसाले हमारे भून गई हैं, अब इसमें हम लोग पानी मिला देंगे। पानी मिला के इसको दो मिनट तक हम लोग उबाल आने देंगे। तब इसमें हम लोग जो बेसन के कटली काट के रखे थे वो डायरेक्टली इसमें मिला देंगे। तो हमारे मसाले में उबाल आ गई है, अब इस बेसन को कटली को इसमें मिला देंगे और ये बस एक से दो मिनट लगेगा बनने के लिए और बनकर तैयार हो जाएगा। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं आपको besan ki sabji कैसे लगता है और क्या चीज़ से खाना पसंद करते हैं, रोटी या चावल से। तो यहाँ पे धनिया से मैंने गार्निश कर दिया है और बाकी हमारे besan ki sabji बनकर तैयार है।